देश की राजधानी दिल्ली से जो मौजूदा समय में तस्वीरें आ रही हैं, वो परेशान और हैरान करने वाली हैं, क्योंकि महज पिछले हफ्ते हुई तीन से चार दिनों की बारिश ने ही दिल्ली सरकार की पोल खोल के रख दी है। दिल्ली के कई इलाके जहां सिर्फ पानी ही पानी दिख रहा है और रही सही कसर यमुना नदी में आई बाढ़ ने पूरी कर दी है। दिल्ली में बाढ़ का पानी Supreme Court के करीब तक पहुंच गया है। क्या है पूरी खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट।
दिल्ली में बाढ़ का कहर देखने को मिल रहा है। प्रशासन की तरफ से युद्ध स्तर पर राहत और बचाव कार्य चलाए जा रही हैं। राजधानी में चारों तरफ पानी ही पानी दिखाई दे रहा है। इंद्रप्रस्थ के पास एक नाले में जलस्तर के बढ़ोतरी के बाद ये खतरा मंडराने लगा है कि बाढ़ का पानी कहीं Supreme Court परिसर में न घुस जाए। दिल्ली सरकार Supreme Court तक पानी न पहुंच पाए उसके लिए इंद्रप्रस्थ के पास के नाले पर छोटा बांध बनवा रही है। तो वहीं हर किसी के मन में एक ही सवाल उठ रहा है कि आखिर दिल्ली में इतना पानी कहां से आया, क्योंकि दिल्ली में भारी बारिश भी नहीं हुआ, हल्की बारिश के बाद ही बाढ़ आ गई। दरअसल ये बाढ़ यमुना नदी का जलस्तर बढ़ने की कई वजह से आई है। पंजाब, हरियाणा और हिमाचल में हो रही जोरदार बारिश के चलते हरियाणा के हथनीकुंड बैराज से लगातार पानी यमुना में छोड़ा जा रहा है, जिसके चलते यमुना का जलस्तर लगातार खतरे के निशान से ऊपर बना हुआ है। और फिलहाल दिल्ली रेलवे ब्रिज पर जलस्तर दो सौ आठ दशमलव उनतीस मीटर है, जो खतरे के निशान के करीब तीन मीटर ऊपर है। तो वहीं हथनीकुंड बैराज से पानी छोड़ने पर हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि अभी जो बाढ़ आई है वो प्राकृतिक आपदा है, इस पर राजनीति नहीं करनी चाहिए। पहाड़ी राज्यों में जो बारिश हुई है अचानक उसका प्रभाव हमारी नदियों में बढ़ा है। यमुना में एक लाख क्यूसेक पानी था जो अगले तीन दिन में अचानक तीन दशमलव सत्तर लाख क्यूसेक हो गया। जहां तक पानी छोड़ने का सवाल है, हमने दिल्ली के सीएम arvind kejriwal को बताया है कि बैराज में एक सीमित मात्रा में पानी को नियंत्रित कर सकते हैं। बैराज की क्षमता एक लाख क्यूसेक पानी की है और उससे अधिक जो भी पानी होगा उसे रोकना मुश्किल है। DB Live की रिपोर्ट।